और आईए अब आपको बताते हैं जरा पॉइंटर्स के साथ कि किस तरीके से बीजेपी जो हारी है समिक्षा रेपोर्ट में वो क्या वज़ें सामने आ रही है सम्विधान संशोधन वाले बयान भारी पढ़ गए कि वो जो बीजेपी की तरफ से 400 पार वाला नारा दिया चारा था उसे विपक्ष ने ट्विस दे कर कह दिया कि 400 पार की मांगी है इसने कर रहे हैं कि ये सम्विधान बदलना चाहते हैं और वही भारी पढ़ गया बीजेपी पर, पिछडी जातियां बीजेपी से अलग हो गई, ये बयान कहीं न कहीं बेहत महत्वपुड माना जा रहा है कि य यही वज़े रही कि पिछडी जातियों में एक डर और वो बीजेपी से अलग हो गई, बीजेपी आरक्षन हटा देगी वाला ये जो नेरेटिव विपक्ष की तरफ से बनाया गया गया ना, कि बीजेपी 400 पार मांगी इसले रही है, सम्विधान बदल देंगे, आरक्षन ह चुरू होता वा, वो वो छिटक गया बीजेपी से, प्रतियोगी परिक्षाओं में टेपर लीक वाला जो मुद्दा है, ये मुद्दा भी उत्तर प्रदेश में बीजेपी को बहुत भारी पड़ा, इतना है नहीं, सरकारी अफसरों से कारेकरताओं की नाराजगी उत्तर प्रदेश में बहुत ज्यादा थी, तो कही न कहीं वो जो बीजेपी का एक कमिटेड वरकर, बीजेपी का कारेकर्था, बीजेपी का एक मोटिवेटेड योद्धा, वो भी कहीं न कहीं उदासीन होता चला गया, सरकारी इस्तर पर कारेकर्ताओं की जो अंदेखी थी, उसक नहीं नहीं, सरकारी विभागों में कॉंट्राक्ट से भरती और आउट्सोर्से, ये जो फैस्ला था, इसको लेकर भी खासी नाराज़गी थी, टिकेट बटवारे में जो जल्दबाजी की गई, उससे भी कहीं न कहीं एक असंतोज जो फेला हुआ था पार्टी के भीतर, ये चल रही थी, हार पर मंधन हो रहा था, उस वक्त भी ये बात जो है, वो उजागर हुई थी, और इसके लिए जो स्थानी प्रशासन है, उसको कहीं न कहीं जिम्मेदार पार्टी की तरफ से ठराए गया था, सबर्थों के नाम मतदाता सूची से हटाए गया, इसके अलावा कई जगों पर मुसल्मानों को उमीदवार बनाया भी गया, लेकिन वो इनफेक्टिव साबत हुए, और बीएसपी के जो उमीदवार थे, वो भी मुसलिम और अन्ने जो जाटव वाले वोट हैं, वो जादा नहीं काट पाए, ऐसी वोटर्स में जादा सेंध नहीं लगा प पिछडी जातियां बीजेपी से अलग हुई है, बीजेपी आरक्षन हटा देगी वाला नेरेटिव जो चला है, गैर यादव OBC, गैर जाटव SC वोट जो है, वो समाजबादी पार्टी को चले गए, ये जो वज़े सामने आ रही है, ये बड़ी वज़े अभिशेक जो साम कीजिए और उसके बाद ब्रस के चेतर काशी, चेतर कानपूर, बुंदेल, खंड, गोरकपूर, हर जगाँ पर एक पैटर मिला है, कि एक पैटर में वोट कम होते चले गए, और उसमें संविधान संशोदन वाले बयान का एक एहम हिस्सा बताया जा रहा है, पिछली जातिय एक नारेटिव चलाए गया, और वो नारेटिव बीजेपी पर भारी पड़ गया, अब वो जो पेपर लिग की आपने बात की है, ज़रा दिखाएए, दुबारा से, वो कुछ और बड़े एहम बज़े जो इस रिपोर्ट में सामने आ रही है, उसमें देखिए, पर कारेकरताओं की जो अंदेखी हो रही थी, एक तो सरकारी अफसरों से कारेकरताओं की नाराजगी, एक सरकारी स्तर पर जो कारेकरताओं की अंदेखी हो रही थी, और सरकारी विभागों में कॉंट्राक्ट से जो भरती और आउट्सोर्सिंग की जा रही थी, वो भी कही न कहीं वज़े बनी तो ये जो चार वज़े अब हम दर्शकों को बता रहे हैं अभिशे कुपाध्या है कुल में लाकर ये तो कहीं न कहीं ऐसी वज़े हैं जो कड़गरे में यूपी सरकार योगी सरकार को खड़ी करती हुई नजर आ रही है बिल्कुल रोमाना देखें ये हर छेतर में पता चला है इसके लमा जो संविदा की भरतिया हैं कॉंट्रेट की भरतिया हैं उसको लेकर के नाराजगी जो आउक्सोर्सिंग हो रही है आरक्षण की निमों के अंदेखी हो रही है वो एक बड़ी नाराजगी का बायस से ये भी योगी सरकार के खाते में जा तब बीयलों ने नाम काटे हैं ये फीडबेक मिला है और ये बीयलों ने जो नाम काटे हैं ये पैटर्न पश्चिन से लेके पूरत तक फालो हुआ है तमाम जगों पर ये शिकायती मिली हैं कि नाम काटे गए हैं तो सरकार से नाराज़गी का एक बड़ा हिस्सा सामने आया और भी अनुप्रिया पटेल नो जो चिठील की आपको ध्यान होगा रोमाना वो भी कही ना कही इसी समिक्षा रिपोर्ट में जो फीडबैक है ये उसी को रिफलेट करती है जी आप रहें मेरे साथ आप बिशेक पाद्या मैं लोटूंगे आपके पास ABP News आपको रखे आगे